दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि Flipkart paylater से पहली बार हम किस तरह से शॉपिंग करते हैं। लेकिन अगर आप ये जानना चाहते हैं कि हम Flipkart paylater बिना किसी एरर के कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं, तो उसकी वीडियो मैंने पहले ही बना रखी है। आप एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर आई बटन में चेकआउट करके या फिर चैनल पर चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम अभी देखेंगे कि कैसे हम पहली बार शॉपिंग करेंगे Flipkart paylater के ज़रिए। यह सभी यूजर्स के लिए नहीं है, कुछ नए यूजर्स जो कि नहीं जानते हैं उनके लिए है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने Flipkart pay later already activate किया हुआ है, लेकिन मुझे लिमिट बहुत कम मिली है। अब कुछ ज़्यादा जानकारी मिली नहीं फ्लिपकार्ट को मेरे अकाउंट से रिलेटेड, तो बस लिमिट कम कर दिया है यहाँ पे। तो खैर हम 500 से नीचे का ही प्रोडक्ट परचेस करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं कि कौन सा प्रोडक्ट हम कैसे परचेस करते हैं पे लेटर से। तो प्रोडक्ट तो आप कोई सा भी परचेस कर सकते हो 500 के रेंज में। तो हम ना अभी यहाँ पर एक स्लेट जो कि डिजिटल स्लेट है, इसको हम ऑर्डर करने वाले हैं। और चूँकि मैंने ये हाल ही में इसको देखा भी था, तो चलिए इसी को हम ऑर्डर करते हैं। तो यहाँ पर क्लिक करते हैं हम यहाँ पे, और ये रहा हमारा जो है, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे एक सौ सत्तासी रुपये का ये शो हो रहा है। तो चलिए इसी को हम ऑर्डर कर लेते हैं। तो यहाँ पर प्रोडक्ट जो है रेटिंग ओवरऑल ठीक ठाक है। तो चलिए यहाँ पर बाय नाउ पे क्लिक कर लेते हैं। बाय नाउ पे क्लिक किया, यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, हमारी एड्रेस आ चुकी है। कंटिन्यू पे क्लिक किया यहाँ पे हमने, और चलिए यहाँ पर पेमेंट पे आ चुके हैं हम। और यहाँ पर देख सकते हैं Flipkart pay later already tick out है, लेकिन यहाँ पर ध्यान रहे दोस्तों कि ये जो है एक तारीख को बिल जनरेट करेगा और पाँच तारीख को आपको पेमेंट करना होगा हर महीने में। अगर आप मान लो कि सत्ताईस जून को ये ऑर्डर करते हो तो जुलाई में आपको पाँच तारीख तक ही देना होगा, तो ये अच्छी बात नहीं है, आपको वक्त ही नहीं मिला। लेकिन अगर आप तीस तारीख को भी ऑर्डर करते हो ना, तो एक तारीख का जो है अगले ही दिन बिल जनरेट हो जाएगा और पाँच तारीख तक आपको पेमेंट करना होगा। ऐसे में दिक्कत हो जाती है, इसलिए बेहतर हुआ कि आप पाँच तारीख के बाद कभी भी ऑर्डर करिए या फिर एक तारीख के बाद कभी भी ऑर्डर करिए। तो यहाँ पर हम कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं और कंटिन्यू पे क्लिक किया है तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमसे ओटीपी मांगी जा रही है। तो जिस नंबर से हमने लॉगिन किया हुआ है इसी पे ये ओटीपी आएगी, यहाँ पर आप देख सकते हो। अब इस ओटीपी को यहाँ पर डाल के आप सबमिट करेंगे तो फिर सक्सेसफुली जो है आपका ऑर्डर यहाँ पर प्लेस्ड हो जाएगा, जैसा कि अभी मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। यहाँ पर देखिए सबमिट किया और ये देखिए ऑर्डर जो है पेमेंट सक्सेसफुल हुआ और साथ ही साथ ऑर्डर भी यहाँ पर आप देख सकते हैं सक्सेसफुल हो चुका है। तो इस तरीके से Flipkart pay later से आप जो है पेमेंट कर सकते हैं और पहली बार शॉपिंग कर सकते हैं। अब यहाँ पर बिल पेमेंट कैसे करते हैं, कितना चार्ज लगता है, सब कुछ आगे के वीडियो में आपको बताएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑर्डर जो है प्लेस हो चुका है और हमारी क्रेडिट लिमिट जो 500 थी उसमें से एक रुपये ऑलरेडी यहाँ पर आप देख सकते हो कट चुका है और जो भी बैलेंस है मेरा वो बचा हुआ है। यहाँ से हम इतना का शॉपिंग और कर सकते हैं। तो इस तरीके से Flipkart paylater से आप शॉपिंग कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि कुछ नए यूजर्स जो कि पहली बार शॉपिंग करना चाहते थे पे लेटर से, उनको ये वीडियो समझ में आ चुकी। बाकी फ्लिपकार्ट से रिलेटेड कोई भी, Flipkart paylater से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या तो डेडिकेटेड वीडियो दे दी जाएगी या फिर शॉर्ट में रिप्लाई भी दे दिया जा सकता है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं हम किसी नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त, thank you.